हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप I hope all well तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं स्पेस के एक नए प्रोजेक्ट के बारे में जो की बहुत ज़ल्दी ही राउंच होने वाला है ये है स्पेस का सेक्टर 114 गोड़ाओं के अंदर SCO यानि की शॉप कम आफिसेज नीचे शॉप और उपर आफिसेज ये ब्रेजिट करे गया है वी हैश्टेग के दुआरा और मैं हूँ आपका दोस्त मनीश मंचन्रा तो आएए दोस्तों हम देखते हैं इसके बारे में प्रेजेंटिंग SCO बिल्ट अप SCO which is built up in sector 114 गुरगाओ ये गरा मुबाइल नंबर है 9919 11191 अब इनके साइसेज है 60 स्क्वेर यार्ड्स 80 स्क्वेर यार्ड्स 100 स्क्वेर यार्ड्स 120 और 140 स्क्वेर यार्ड्स इसके अंगर जो build up एडिया है 60 स्क्वेर यार्ड्स के अंगर इसमें आपको मिल रहा है यानि की आपको ये सारे फ्लोर मिल रहे है जो की स्पेज आपको ये बना कर दे रहा है इसे आप यूज कर सकते हैं अपने बिस्नस के लिए अपने शोरूम के लिए या फिर आप इसको रेंट आउट कर सकते हैं पूरी वेर्डिंग भी इाप इसको फ्लोर वाइस भी आप इसको रेंट कर सकते हैं आईए मूं देखते हैं इसकी लोकेशन के बारे में ये हमारा गृगाओ का मैप यह है हमारी NH8 और यह है द्वार्क एक्स्ट्रेस वे अब दोस्तों द्वार्क एक्स्ट्रेस वे के साथ में अगर आप ध्यान से देखे जाने अम करसर चल रहा है यह आपकी है 75 मीटर वाइड सेक्टर रोड 75 मीटर चौड़ी सेक्टर रोड यानि की अभी जितला आपका MH8 है लंगर उतनी ही चौड़ी यह रोड रही है और यह रोड सीरा आपके द्वार्क पर जा रही है तो दोस्तों यह हमारे सेक्टर 114 और 115 अब हम बात करते हैं 114 और 115 की खास्तित क्या है आप देखें यहाँ पर इसको ब्लू किलर से माप किया गया है इदर भी ब्लू है यह रेखें यह सार ब्लू है ब्लू मीन्स यह एरिया है कमर्शल एरिया जैसे सेक्टर कौणी राइन आपको पता ही है गुलगाओं के अदर गुलगाओं का यह सबसे पौमेंट सेक्टर है अगर भी कमर्शल की बात करें तो कौणी राइन से बैटर कोई भी सेक्टर नहीं है उसी तरीके से यह इस एरिया का है ब्लू यानि कि यह सारा कमर्शल सेक्टर है क्या मतलब हो है इसका द्वार का में जितने भी रोग हैं वो यहां पर आएंगे वायर दिस रोग और इस कमर्शल को यूज करेंगे इस एरिया में जो लोग रह रहे हैं वो भी इस एरिया को यूज करेंगे यानि इन कमर्शल को यूज करेंगे तो देखा जाए इस commercial की viability बहुत strong है अब हम देखते हैं इसके price के बारे में इसका basic price है 3,75,000 रुपे per square yard दोस्तों ये built up है EDC, EDC 36,000 रुपे और बाकी अभी आप में explain करता हूँ क्यानि कि 7 square yard का हो गया 2,25,80,3,100 2 square yard का 3,75 123,4,50 और 145,25 EDC, EDC 21,60,000 28,80,36,43,40,000 50,40,000 अब एंटीवी आपने जितना amount दिया है initially उसके basis पर आपको एंटीवी मिलता है जो आपको मिल रहा है 9% के उपर यानि कि इसमें आपको मिल रहे हैं 10,12,500 पे 13,50,000 16,87,500 20,45,000 और 23,62,500 अब आपको मिल रहे हैं इसमें लीज गरेंटी एक साल की यानि की 18,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, तो आपने अगर बीस लाग रुपे कर आपने इमेंटिन पाइमेट यह तो यह अगर आपको पाँच लाग का डिस्वॉंक मिलता है तो नहीं कि आपको पांच लाग का डिस्वॉंक मिला यादि अब इसका effective price आ गया 2 करोड 13,47,500 रुपीज 2 करोड 86,60,000 रुपीज 3 करोड 59,12,500 रुपीज और 4 करोड 31,95,000 5 करोड 4,77,500 रुपीज तो दोस्तों अगर हम देखा जाए इसका जो basic price है हमें उससे भी कम में बिल रहा है all inclusive तो friends अब हम बात करते हैं एक बहुत important topic आपके तो मनीश याद तेरे कहने पर मैंने ले लिया तुने बोला मैंने इसको ले लिया डाल अब यार यह बता मुझे मुझे विसमे किरायर कितना मिलेगा दोस्तों 60 गज का अगर आप rent out करते हो तो मीनिम्म अठारा लाग होगे आपको मिलेगा साल का 80 24 लाग करके 140 तक 42 लाग यानि की अगर आपको बीजेव से दे रही है तो एकस्पेक्ट कर रही है जी इतना तो आपको किराय मिलेगा ही मिलेगा तो friends दील बहुत अच्छी है अगर आप अपनी ROI कल्कुलेट करें 8% पर अगर आपको ROI मिल रही है तो friends एक बहुत भी बढ़िया डील है यानि की 8% आपको गए मिल रहा है तो दोस्तों मुझे दी रगता आज के ताइम पर इतनी बढ़िया लोकेशन के उपर सेक्टर 114 जैसी लोकेशन के उपर ये अगर आपको ROI मिल जाए तो समझों की दूंगा ना हाए Friends अगर आप इसको बुक करना चाते हैं तो आप मुझे इमिजेट कॉल करें 9919 1119 11191 पर Thank you friends I am waiting for a call Thanks and bye bye